अस्सलाम वालेकुम students, unit number nine, set A binary numbers. आज हम इसका करेंगे question number three, adding in base two, यानी बेस टू के नंबर्स को अगर हमने प्लस करना हो तो उसका क्या तरीकाकार है। एक बात ये हमेशा याद रखिए कि बाइनरी नंबर बेस टू के क्वेश्चन वो प्लस हो, माइनस हो, मल्टीप्लाई हो या डिवाइड हो, इनका आंसर जो है वो भी ज़ीरो और वन की सूरत में ही हो सकता है। टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स ये नंबर हम यूज़ नहीं कर सकते। अब इनको प्लस करने के लिए हमें राइट साइड से क्वेश्चन को स्टार्ट करना होता है, यानी वन के नीचे जो वन है राइट साइड, वन के नीचे वन। अब वन प्लस वन जो है ये होता है टू। अब वन प्लस वन टू होता है और आंसर में हम टू तो लिख नहीं सकते क्योंकि आंसर हमारा वन या ज़ीरो के अंदर होगा, तो फिर हम इसको किस तरीके से लिखेंगे। अच्छा, इसके लिए आप ये डिवीजन का रूल यूज कर सकते हैं, यानी वन प्लस वन आंसर आता है टू, और बेस टू के क्वेश्चन हमेशा हम टू से ही सॉल्व करते हैं, तो टू से अगर सॉल्व करें टू वन ज़ा टू, तो रिमाइंडर है ज़ीरो, जबकि ऊपर नंबर जो आया है वन, हम ये नेक्स्ट नंबर को दे सकते हैं। तो जो ऊपर नंबर था वन वो था हमारा कोशंट, और कोशंट जो है वो कैरी चला जाएगा और उसको हमने कैरी दे दिया। अब कैरी गया है वन और उसके नीचे भी है वन, वन और वन दोबारा टू बनते हैं, तो टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर आएगा ज़ीरो और कैरी दोबारा चला जाएगा वन। अब अगर फिर देखा जाए तो हमारा दोबारा आंसर जो है वो फिर टू बन रहा है, क्योंकि कैरी वन आया और वन के नीचे फिर दोबारा वन है और उसके नीचे ज़ीरो है, तो ये दोबारा टू बना, टू वन ज़ा टू, दोबारा रिमाइंडर ज़ीरो और कैरी वन। अब ये नंबर बने हैं तीन, एक उसके अंदर जमा किया एक और उसके अंदर फिर जमा किया एक, तो ये बने तीन। अगर तीन नंबर होगा तो टू वन ज़ा टू, रिमाइंडर आएगा वन और कोशेंट भी क्या आया वन, तो जो रिमाइंडर आएगा वो तो हम लिख देंगे नीचे आंसर में, और जो एक कोशेंट है वो कैरी जा रहा है, आगे कोई भी नंबर नहीं है तो वो एज इट इज नीचे आ जाएगा। तो ये हमारा बेस टू का आंसर निकल आया। अब कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो ये डिवाइड रूल जो है उसकी बजाय वो कहते हैं कि हमें जल्दी से आंसर लाना है और हमें ज़ुबानी कैसे याद हो जाए कि हर दफ़ा तो हम डिवाइड नहीं करना चाहते, तो उसके बगैर ही ये दो नंबर का क्वेश्चन जो बोर्ड के पेपर में आता है, ये दो दफ़ा सवाल भी आ सकता है और ये दो और दो चार नंबर का भी क्वेश्चन हो सकते हैं क्योंकि पार्ट्स में आते हैं ये क्वेश्चन। तो ये इस डिवाइड की बजाय अगर हम डायरेक्टली देखना चाहें कि हमारे नंबर्स का प्लस करने पे जो रिमाइंडर है वो क्या आता है और जो कोशेंट है वो क्या आता है, तो उसको आपको मैं इस तरतीब से भी सिखा देता हूँ। लेकिन अगर आपको इस तरीके से डिवाइड करने से ज़्यादा बेहतर आसान, आसान लगता है तो आप इस तरीके से कर लीजिए, नहीं तो दूसरा तरीका जो आपको मैं समझा देता हूँ। अब क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए नंबर्स को, Binary numbers को अगर हम आपस में प्लस करें तो जब कभी भी हमारा जो प्लस करने पे आंसर अगर ज़ीरो हो तो रिमाइंडर ज़ीरो होगा, प्लस करने पे आंसर हमारा अगर टू हो तो रिमाइंडर ज़ीरो होगा, फोर हो तब भी रिमाइंडर ज़ीरो होगा, सिक्स हो तब भी रिमाइंडर ज़ीरो होगा और एट हो तब भी रिमाइंडर ज़ीरो होगा, क्योंकि हम टू से डिवाइड कर रहे हैं बेस टू के अंदर, तो हर वो नंबर जो टू के टेबल पे आता है उसका रिमाइंडर हमेशा ज़ीरो होगा। अब जब हमारा दो आंसर आता है, अगर उसका रिमाइंडर ज़ीरो होगा तो टू वन ज़ा टू होता है, तो कोशेंट जो है वो वन कैरी किया करेगा। जब फोर होगा उसका रिमाइंडर भी ज़ीरो होगा, लेकिन टू टू ज़ा फोर होता है, इसलिए कोशेंट और कैरी जो है वो टू जाएगा। सिक्स के लिए रिमाइंडर ज़ीरो लेकिन कैरी थ्री, क्योंकि टू थ्री ज़ा सिक्स। एट का रिमाइंडर भी ज़ीरो लेकिन कैरी फोर, क्योंकि टू फोर ज़ा एट। अब अगर हम दूसरी तरफ आएं तो प्लस करने पे अगर वन होगा तो रिमाइंडर वन आ गया, कोशेंट कुछ भी नहीं होगा। जबकि अगर प्लस करने पे तीन आंसर आता है, अगर उसमें से एक हमने रिमाइंडर निकाल दिया तो पीछे क्या रह गया, टू। तो टू के बारे में हम बता चुके हैं कि अगर टू हो तो टू टू वन ज़ा टू और वन ऊपर कैरी जाता है, तो याद रखिए थ्री की दफ़ा ऊपर हमेशा वन कैरी जाएगा, क्योंकि इसमें से एक तो हमने ऑलरेडी निकाल लिया है एज अ रिमाइंडर। इसी तरह फाइव में से एक हमने रिमाइंडर निकाल लिया, पीछे रह गया फोर, तो टू टू ज़ा फोर कैरी जाएगा टू। इसी तरह सेवन में से हमने एक रिमाइंडर निकाल लिया, पीछे रह गया सिक्स, टू थ्री ज़ा सिक्स, तो ये हमारा कैरी जाएगा। इसी तरह नाइन में से एक निकाल लिया रिमाइंडर, पीछे रह गया एट, तो टू फोर ज़ा एट, तो कैरी जाएगा फोर। तो ये Binary numbers में इनको प्लस करने पे ये इनके क्वोशंट्स हैं जो कैरी जाते हैं और वो नीचे रिमाइंडर्स हैं जो नीचे आंसर्स आते हैं। तो जिन स्टूडेंट्स को इस तरह आसान लगे एक दफ़ा ही वो याद कर लें और नंबर्स के रिमाइंडर क्या आते हैं और क्वोशंट क्या आते हैं इस तरीके से भी कर सकते हैं। जबकि दूसरा तरीका वो आपको मैंने डिवाइड वाला बता दिया कि डिवाइड हर नंबर जब भी आपका प्लस करने पे आएगा उसको टू से डिवाइड करें, जो रिमाइंडर है वो नीचे आंसर में लिख दें, जो क्वोशंट है उसको कैरी कर लें। अब एक हम टफ क्वेश्चन करके देखते हैं कि किस तरीके से प्लस किया जा सकता है। अब ये हमारे पास एक क्वेश्चन है one one zero one one, second number है वन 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 जीरो जीरो और थर्ड नंबर है वन जीरो वन वन वन। इन तीनों को आपस में हमने प्लस करना है। तो पहले दो नंबर राइट साइड से देखें तो वन जीरो वन यानी वन और वन टू होते हैं। आंसर में हम टू नहीं लिख सकते, यहाँ वन लिखेंगे यहाँ जीरो लिखेंगे। तो डिवाइड करके देख लेते हैं। तो रिमाइंडर आया जीरो और कैरी वन। अब वन वन और वन तीन नंबर है तो रिमाइंडर आया वन और कैरी हुआ वन। दोबारा तीन नंबर है, रिमाइंडर आया वन और कैरी हुआ वन। दोबारा तीन नंबर है, रिमाइंडर आया वन और कैरी हुआ वन। अब है चार, टू टू ज़ा फोर, रिमाइंडर आया जीरो और कैरी गया टू। अब टू कैरी जाने के बाद टू तो नीचे नहीं आएगा, लेकिन टू आंसर आए तो रिमाइंडर जीरो और अगेन वन कैरी और वो नीचे आएगा। इस तरह ये हमारा आंसर बनेगा। और दूसरा तरीका जो आपको सिखाया था कि वन और वन टू, जब टू होता है तो रिमाइंडर जीरो वन कैरी थ्री, रिमाइंडर वन और वन कैरी फिर थ्री, रिमाइंडर वन और वन कैरी फिर थ्री, रिमाइंडर वन और वन कैरी फोर। कोई भी इवन नंबर का रिमाइंडर हमेशा जीरो ही आएगा, लेकिन फोर के ऊपर देखें कि टेबल कितना टू से जाता है तो टू टू ज़ा फोर और टू है, रिमाइंडर जीरो ही आएगा क्योंकि इवन नंबर है। टू वन ज़ा टू, वन कैरी और वन हमारे पास आंसर की सूरत में आ गया। अब किसी भी स्टूडेंट को एडिशन के अंदर मसला हो तो मुझे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, कमेंट के अंदर भी लिख के दे सकते हैं कि आपको किस क्वेश्चन की समझ नहीं आई, तो वो मैं आपको सॉल्व करके दे दूंगा। इंशाल्लाह कल अब हम सीखेंगे subtraction in base two.